दोस्तों, आपने अब तक मेरे टाइटल में देखा था सस्ते फ़ोन में Flagship Phone Ka Maza, बट आज जो मैं आपको फ़ोन दिखाने वाला हूँ वहाँ पर आपको मिलेगा एक महंगे फ़ोन में सस्ते फ़ोन का मज़ा, या आप कह सकते हैं महंगे फ़ोन में बजट फ़ोन का मज़ा। दोस्तों, वो फ़ोन जहाँ पर आपको मिलेगा एक महंगे फ़ोन में सस्ते फ़ोन का मज़ा, ये फ़ोन है oppo reno 3 Pro। इसका प्राइस है थर्टी थाउजेंड। अब ये फ़ोन इस प्राइस पे किस हद तक जस्टिफाई है ये आप ही बताओ मुझे कमेंट्स में। अगर हम देखते हैं इस फ़ोन का डिज़ाइन, यहाँ पर नो डाउट डिज़ाइन इस फ़ोन का मुझे अच्छा लगा। हाथ में लेकर ये फ़ोन बहुत ही प्रीमियम लग रहा है, लेकिन ये फ़ोन आता है प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी के साथ। यहाँ पर आपको ग्लास नहीं मिल रहा। इससे पहले आप जानते हैं oppo Reno 2Z आया था जिसका ये सक्सेसर है, वहाँ पर आपको मिलती थी ग्लास बिल्ड क्वालिटी, बट यहाँ पर प्लास्टिक यूज़ किया है oppo ने, वो भी थर्टी थाउजेंड की रेंज में। I don't know इसको डाउनग्रेड क्यों किया गया oppo reno 2Z के कंपैरिजन में। मैं मानता हूँ हाथ में लेकर ये फ़ोन आपको बहुत ही हल्का लगेगा, बिल्कुल भी ये फ़ोन हैवी नहीं है और काफ़ी स्लिम सा ये फ़ोन है, ये बात मैं मानता हूँ, इसमें कोई भी डाउट नहीं है, जो कि कह सकता हूँ मैं काफ़ी सही है। लेकिन यहाँ पर स्क्रैचेस आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिल जाएंगे। ऐसी चीज़ों से आपको ये बिल्कुल दूर रखना पड़ेगा अगर आपको ये लंबे टाइम तक यूज़ करना है तो। मुझे इस फ़ोन में एक भी पॉइंट ऐसा नहीं मिला कि मैं आपको ये फ़ोन थर्टी थाउजेंड में रिकमेंड कर पाऊँ। इसका जो एक्चुअल प्राइस है वो होना चाहिए था पंद्रह हज़ार के आसपास ऑफलाइन फ़ोन के हिसाब से, पंद्रह सोलह हज़ार की रेंज में। बट अगर मैं ऑनलाइन फ़ोन के हिसाब से देखता हूँ तो इसका प्राइस बनता था टेन थाउजेंड के आसपास, इससे ऊपर बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि परफॉर्मेंस भी यहाँ पर आपको थर्टी थाउजेंड के लेवल की बिल्कुल भी नहीं मिल रही। यहाँ पर आपको मिलता है MediaTek Helio P ninety five, जो कि आप कंपेयर कर सकते हो स्नैपड्रैगन सात सौ बारह से, मतलब इसके आसपास का ये प्रोसेसर है। अब आप खुद बताओ आपको स्नैपड्रैगन सात सौ बारह आज की डेट में किस प्राइस पे मिल रहा है? ग्यारह बारह हज़ार में मिलता है आपको वीवो जेड वन प्रो, जहाँ पर है स्नैपड्रैगन सात सौ बारह, और आपको मिलता है MediaTek Helio G ninety T Realme six में, जिसका प्राइस है थर्टीन थाउजेंड, वो भी इससे काफ़ी आगे है पी नाइन्टी फाइव से। हाँ, ये मैं मानता हूँ कि ये दोनों ऑनलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन है, तभी इनका प्राइस इतना कम है। बट अगर मैं बात करता हूँ ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन के बारे में, तो आपको मिल रहा है Samsung A seventy one thirty thousand में। यहाँ भी आपको मिल रही है एट जी बी रैम इस प्राइस पे, और आपको मिलता है यहाँ पर स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी, जो कि काफ़ी आगे है MediaTek Helio P ninety five के कंपैरिजन में। अब आप खुद बताओ, अगर आपको ऑफलाइन से ही फ़ोन लेना है तो ये फ़ोन आप क्यों परचेज करोगे? सैमसंग ए सेवेंटी वन आप क्यों नहीं लोगे? हाँ, मैं मानता हूँ बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर भी प्लास्टिक की है, लेकिन डिस्प्ले, परफॉर्मेंस, कैमरा सब कुछ टॉप क्लास का है, साथ में सैमसंग की ब्रांड वैल्यू। तो ऑफलाइन तो ये आपको मिल रहा है और ऑनलाइन आपको इतने सारे फ़ोन मिल जाएंगे अंडर फिफ्टीन थाउजेंड, जो कि इस फ़ोन को ईजिली बीट कर सकते हैं। Poco X two, Realme six, Realme six pro या फिर Redmi Note eight Pro, काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स हैं जो कि परफॉर्मेंस के मामले में इस फ़ोन से बहुत ही आगे हैं।
ऑन तो बेंचमार्क स्कोर की मैं बात करूं तो ये आप देख सकते हैं कितने स्कोर्स आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, two lakh twenty five thousand के आसपास। और हमें आज की डेट में पंद्रह हज़ार की रेंज में इससे बेटर स्कोर्स ईजिली मिल जाते हैं, जैसे कि ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। मीडियाटेक की जी नाइन्टी टी, स्नैपड्रैगन सात सौ बारह, सात सौ तीस, तो सभी इससे काफ़ी आगे हैं। स्टोरेज यहाँ पर आपको मिल रही है U F S two point one, but ये भी कोई बड़ी बात नहीं है आज की डेट में इस प्राइस पे, क्योंकि आजकल ये आपको ग्यारह बारह हज़ार में ईजिली मिल जाती है U F S two point one. बाकी अगर हम कैमरा देखते हैं इस फोन का तो रियर में है quad camera setup, primary camera है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का और ये सेंसर है सैमसंग का G W one sensor. Second camera है थर्टीन मेगापिक्सल का टेलीफोटो जूम लेंस। थर्ड आपको मिलता है एट मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस, जो कि इस प्राइस पे ट्वेल्व मेगापिक्सल का होना चाहिए था। फोर्थ है यहाँ पर टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग कैमरा और फ्रंट में आपको मिलता है यहाँ पर dual camera setup forty four plus two megapixel का। ये पहला फोन है जहाँ पर आपको ऐसा कैमरा सेटअप फ्रंट में देखने को मिल रहा है। ये कुछ कैमरा सैंपल्स भी आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको इतनी बात क्लियरली बोल सकता हूँ कि कैमरा भी इस फोन की यूएसपी नहीं है। आप जानते हैं इसके कैमरा की कितनी हाइप क्रिएट की गई है, बट ये कैमरा बिल्कुल भी उस लेवल का नहीं है। यहाँ पर पिक्चर्स आप खुद देख सकते हैं। डायनेमिक रेंज इस फोन का कैमरा अच्छे से कैप्चर नहीं कर पा रहा, जैसे कि ये पिक्चर ली गई है नॉर्मल मोड में और ये है वाइड एंगल शॉट। यहाँ पर आप देख सकते हैं साइडों में जो एरिया है काफ़ी डार्क हो चुका है। ये टू एक्स ऑप्टिकल जूम और फाइव एक्स जूम। मुझे समझ नहीं आ रहा क्यों इसके कैमरा को इतना हाईलाइट किया जा रहा है, जबकि ये उस लेवल का परफॉर्म नहीं कर रहा जितना कि ये तीस हज़ार में करना चाहिए। मैंने इसको कंपेयर किया था सैमसंग ए सेवेंटी वन पे। ये फ़ोन भी आपको सेम प्राइस पे मिल रहा है, आप जानते हैं। इसमें आप डिटेलिंग में डिफरेंस खुद देख सकते हैं। मैं आपको पिक्चर जूम करके दिखा रहा हूँ, दोनों में फर्क है डिटेलिंग में। और साथ में मुझे ये भी समझ नहीं आ रहा कि इसके फ्रंट कैमरा को लेकर इतना हल्ला क्यों मचाया जा रहा है, जबकि यहाँ पर कुछ भी आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं मिलता। नॉर्मल फ्रंट कैमरा है, अच्छा है कैमरा, ये मैं नहीं कह रहा अच्छा नहीं है, बट कुछ स्पेशल नहीं मिल रहा आपको यहाँ पर भी। ऐसा फ्रंट कैमरा भी कम प्राइस पे ईजिली अवेलेबल है। बाकी वीडियो बुके मोड का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल रहा है, ये एक अच्छी बात है। कुल मिला के ये मैं आपको बोल सकता हूँ कि इसका कैमरा तीस हज़ार में बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं है। आपको इससे बेटर कैमरा बीस हज़ार से कम की रेंज में ईजिली देखने को मिल जाएगा। और तीस हज़ार में सैमसंग ए सेवेंटी वन या फिर और भी काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स हैं जो इसको ईजिली बीट कर सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पर डिस्प्ले इसका मुझे अच्छा लगा। ये डिस्प्ले है 6.4 इंच का, सुपर एमोलेड पैनल यहाँ पर आपको मिल रहा है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ, और आपको दी गई है गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन। डिस्प्ले को लेकर मुझे इससे कोई शिकायत नहीं है, डिस्प्ले इसका अच्छा है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी काफ़ी फास्ट है और फेस अनलॉक भी इसका अच्छे से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बैटरी यहाँ पर है four zero two five M H की, और आपको मिलता है यहाँ पर थर्टी वॉट वूक चार्जिंग का सपोर्ट। तो बहुत ही तेज़ी से आप इस फ़ोन को फुल चार्ज कर पाओगे। और आपको यहाँ पर मिल रहा है U S B C type port. कुल मिला के मैं ये कहना चाहूँगा थर्टी थाउजेंड में इस फ़ोन के बारे में आप सोचना भी मत, प्राइस को ये बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं कर रहा। हाँ, अगर ये आपको मिलता है पंद्रह सोलह हज़ार की रेंज में, फिर आप इसको लेने की एक बार को सोच सकते हो, बट थर्टी थाउजेंड में बिल्कुल भी नहीं। इसको मैं कहूँगा सुपर ओवर प्राइस स्मार्टफोन। आप इसके बारे में क्या कहते हैं कमेंट्स में आप मुझे बता सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिली होगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.